नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके और हमारे hindi हेल्थ चैनल Aarogyam में। मैं आज आपके लिए एक ऐसी जानकारी लेके आया हूँ जो कम हाइट वाले लोगों के लिए एक वरदान साबित हो सकती है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, एक अच्छी हाइट एक अच्छी पर्सनालिटी की निशानी होती है और जनरली ये देखा गया है कि जिन लोगों की हाइट थोड़ा कम होती है उनके अंदर कॉन्फिडेंस थोड़ा कम होता है और वो हमेशा ही अच्छी हाइट पाने के इच्छुक रहते हैं। तो मैं आज आप सभी के लिए कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे और आयुर्वेदिक उपाय लेकर आया हूं जिनको इस्तेमाल करके आप अपनी हाइट 30 से 35 साल की उम्र में भी बढ़ा सकते हैं। एक इंसान की हाइट क्या होगी उसके तीन मुख्य कारण हैं। पहला कारण है इंसान का खान पान, दूसरा कारण है उसके डीएनए यानी कि उसके माता पिता और उनके परिवार में लोगों की हाइट कितनी है। तीसरा कारण है एचजीएच हार्मोन्स जो कि आपके पिट्यूटरी ग्लैंड में बनते हैं। ये पिट्यूटरी ग्लैंड आपकी आंखों के पीछे वाले भाग में होता है और ये आपके दिमाग से सीधा जुड़ा हुआ होता है। इससे निकलने वाले हार्मोन्स आपकी बॉडी में सभी जगह जाते हैं और ये पिट्यूटरी ग्लैंड ही कंट्रोल करती है कि आपकी बॉडी की हाइट और ग्रोथ कितनी रहेगी। हाइट ना बढ़ने की मुख्य वजह होती है प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन बी और जिंक की कमी। इसके अन्य कारण हैं असंतुलित आहार, नींद पूरी न लेना और प्रॉपर वर्कआउट ना करना। तो अब मैं आपको अपने उपाय बताऊंगा जिससे आप अपनी हाइट को बढ़ा सकते हैं। इवन आपकी उम्र 30 से 40 साल के बीच में भी है तो भी आप ये उपाय अपनाकर अपनी हाइट बढ़ा सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि अगर आप हमारा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो हम अपने चैनल Aarogyam पर घरेलू नुस्खे, आयुर्वेदिक समाधान और हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स लाते रहते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं करा है तो इस रेड बटन को दबाकर आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही बेल आइकन को दबा देंगे तो आपको हमारे चैनल से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट अपने फ़ोन की नोटिफिकेशन में मिलती रहेगी। तो अब हम आ जाते हैं अपने उपायों के ऊपर। सबसे पहले उपाय में हम अपने शरीर में कैल्शियम की कमी को दूर करेंगे। हाइट बढ़ाने के लिए सबसे ज़रूरी तत्व जो होता है वो होता है कैल्शियम, क्योंकि ये आपकी हड्डियों को मजबूत करता है और आपकी हाइट को बढ़ाता है। और कैल्शियम के कुछ अच्छे सोर्सेज हैं चूना, दूध, दही और डेयरी प्रोडक्ट। इसके लिए आपको रोजाना सुबह एक चुटकी चूना जो कि 1 से 2 ग्राम के जितना होता है उसको एक कटोरी दही के साथ सेवन करना है। इसको अच्छे से आप मिला लेंगे क्योंकि चूना कैल्शियम का बहुत ही अच्छा सोर्स है और दही में भी कैल्शियम और प्रोटीन्स बहुत ही अधिक मात्रा में होते हैं। तो आप इसको दोनों को मिलाइए और इसको निरंतर सेवन कीजिए। इससे आपकी हाइट बहुत ही तेज़ी से और बहुत ही जल्दी बढ़ जाएगी। हाइट बढ़ाने के लिए दूसरा कारगर उपाय है बादाम, काले तिल, कद्दू के बीज और अश्वगंधा। अब आप इन चारों चीज़ों को अच्छे से पीस लीजिए। इन चारों को अलग-अलग पीस के आपको रखना है और हर एक खुराक में लगभग सारे चारों चूर्णों की बराबर मात्रा लेनी है। इसको आपको रोजाना रात को एक गिलास हल्के गर्म दूध के साथ लेना है। अश्वगंधा आपकी हाइट को तो बढ़ाएगा ही, साथ में आपकी हड्डियों को ताकत देगा और आपके शरीर में एक नई ऊर्जा का संचार होगा और साथ ही आपके दिमाग के लिए भी बेहद फायदेमंद है। हाइट बढ़ाने के लिए तीसरा कारगर उपाय है शतावरी का चूर्ण। ये आपके हार्मोन्स की कमी को पूरा करता है और उसके लेवल को मेंटेन करता है और साथ ही शरीर में से टॉक्सिन्स को भी बाहर निकालता है। इसके सबसे अधिक लाभ के लिए आप शतावरी के चूर्ण को शहद या दूध के साथ सेवन करें। हाइट बढ़ाने के लिए चौथा कारगर उपाय है ऊँटनी का दूध। ऊँटनी का दूध प्रोटीन, जिंक, पोटेशियम, मैग्नीशियम और आयरन से भरपूर होता है। तो अगर आप इसको रेगुलर पियेंगे तो आपकी हाइट बहुत ही जल्द बढ़ जाएगी। मैं ये समझ सकता हूँ कि ऊँटनी का दूध सब जगह अवेलेबल नहीं होता, तो अगर आपके एरिया में ये अवेलेबल नहीं है तो आप इसके लिए camel milk powder online search कर सकते हैं। कैमल मिल्क पाउडर आसानी से ऑनलाइन उपलब्ध है। आप एक चम्मच कैमल मिल्क पाउडर गाय के दूध के साथ ले सकते हैं। उसके साथ चाहें तो अश्वगंधा और शतावरी का चूर्ण भी ऐड कर सकते हैं। अब मैं आपको कुछ अन्य उपाय भी बताता हूं जिसको अगर आप साथ में इस्तेमाल करेंगे तो आपकी हाइट अच्छे से बढ़ पाएगी। आप ज़्यादा से ज़्यादा आंवले का सेवन कीजिए। आंवला विटामिन सी से भरपूर होता है और आपकी हाइट को बढ़ाने में बहुत ही फायदेमंद रहेगा। आप योगा और मेडिटेशन कीजिए क्योंकि उससे आपका दिमाग स्थिर होगा और आपके पिट्यूटरी ग्लैंड अच्छे से काम कर पाएगा। आप प्रॉपर एक्सरसाइज कीजिए, स्विमिंग या फिर स्ट्रेचिंग जैसी कुछ एक्सरसाइज कर लीजिए। साथ ही आप अपने खान पान का ध्यान रखिए, प्रॉपर न्यूट्रिशियस फूड लीजिए, ज़्यादा तला भुना मत खाइए। मैं उम्मीद करता हूं कि अगर आप इन उपायों को छः से आठ महीने के लिए अपनाएंगे तो आप अपनी हाइट में विजिबल डिफरेंस देख पाएंगे। मैं इसके साथ एक अन्य वीडियो भी ला रहा हूं जिसमें आपको कुछ और उपाय बताऊंगा हाइट बढ़ाने के लिए, कुछ आपको एक्यूप्रेशर पॉइंट बताऊंगा जिससे आप अपनी हाइट को बढ़ा पाएंगे। लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि मैं आज वाली रेसिपीज आपको अच्छे से समझा पाया हूँगा। लेकिन अगर अभी भी आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आपके सभी सवालों का जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश करूंगा। अगर आपने इस वीडियो को पसंद करा तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए और अगर आपने अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप अभी हमें सब्सक्राइब कर लीजिए। Aarogyam आपके निरोगी जीवन की कामना करता है। धन्यवाद।